आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
ये देखते हैं आज का हमारा क्या क्वेश्चन है। तो आज का हमारा क्वेश्चन है कि the presence of ketone bodies in urine are indicative of. अगर urine के अंदर ketone bodies रहेगी या फिर ketone bodies के प्रेजेंस रहेगी तो उस चीज़ से क्या पता चल रहा है कि उसको क्या बीमारी है। फर्स्ट ऑप्शन हमें दिया है डायबिटीज़ इंसिपिडस, सेकेंड ऑप्शन दिया है डायबिटीज़ मेलिटस, थर्ड ऑप्शन दिया है स्टारवेशन, वेयर इज फोर्थ ऑप्शन दिया है हमें बोथ बी एंड सी, मतलब डायबिटीज़ मेलिटस भी और स्टारवेशन भी। तो बेसिकली अगर हम स्टार्टिंग से शुरू करते हैं कि इफ़ आवर सेल्स, अगर हमारे सेल्स को इनफ ग्लूकोज नहीं मिला, मतलब जितना ग्लूकोज उसे चाहिए हमारे सेल्स को, उसको उतना ग्लूकोज अगर नहीं मिलेगा तो हमारी बॉडी क्या करेगी, हमारी बॉडी विल क्या करना स्टार्ट कर देगी, our body burns the fat. Fat को क्या करेगी, वो बर्न कर लेगी। किस काम के लिए, एनर्जी के लिए, बिकॉज ग्लूकोज एनर्जी के लिए चाहिए होता है। और अगर हमारी बॉडी में ग्लूकोज ही नहीं है तो ऑब्वियसली हमारी बॉडी को एनर्जी की तो चाहिए, ज़रूरत है, तो वो क्या करेगी, फैट को बर्न कर लेगी हमारी बॉडी में एनर्जी लाने के लिए, ठीक है। अब उसके बाद क्या होगा कि अगर ये हो गया तो इसकी वजह से एक सब्सटेंस प्रोड्यूस होगा, और वो सब्सटेंस कौन सा प्रोड्यूस होगा, केटोन, जिसे हम क्या बोलते हैं, कीटोन्स, ठीक है। और ये जो कीटोन होते हैं ये हमारे ब्लड में और हमारे urine के अंदर शो अप कर सकते हैं, तो in our blood and in also our urine, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि अगर ये जो कीटोन है इसका जो लेवल है वो क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा, मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, इनफ में ग्लूकोज नहीं मिलेगा तो बार बार फैट बर्न होगा एनर्जी के लिए, तो कीटोन का लेवल बहुत ज़्यादा क्या हो जाएगा, अगर बढ़ जाएगा तो उस वजह से क्या होगा, एक बीमारी होगी जिसको हम बोलते हैं डायबिटिक केटो एसिडोसिस, ठीक है। मतलब इसका अगर हम वो देखें शॉर्ट फॉर्म तो होता है डी के ए नाम से एक बीमारी होती है, डायबिटिक केटो एसिडोसिस, जिसका क्या मतलब होता है बेसिकली इस बीमारी के अंदर हमें क्या पता चलता है, इस बीमारी के अंदर ये होता है कि ये क्या है, एक बीमारी एक कॉम्प्लिकेशन हो जाती है या फिर एक कॉम्प्लिकेशन क्रिएट हो जाता है हमारी बॉडी में। किसका कॉम्प्लिकेशन क्रिएट हो जाता है, डायबिटीज़ का कॉम्प्लिकेशन क्रिएट हो जाता है, जिसकी वजह से इंसान कोमा में भी जा सकता है और इवन डेथ भी हो सकती है, मतलब वो इंसान मर भी सकता है, इतनी ज़्यादा हार्मफुल बीमारी होती है ये, ठीक है। तो अब हमसे क्वेश्चन में यही पूछा है कि अगर ketone bodies हैं तो मतलब ये क्या इंडिकेट कर रहा है। तो सबसे पहली बात तो ये इंडिकेट कर रहा है कि डायबिटीज़ मेलिटस हो रहा है, बिकॉज ये भी वही बीमारी है जिसमें इंसान मर भी सकता है। और सेकेंडली वो कर रहा है स्टारवेशन। स्टारवेशन मतलब भूखा रहना, क्योंकि वो इंसान ग्लूकोज नहीं खा रहा है, उसको उसकी बॉडी के अंदर ग्लूकोज की मात्रा पूरी नहीं हो रही है, इसीलिए तो बर्न हो रहे हैं फैट एनर्जी के लिए। तो ऑब्वियसली ये दोनों करेक्ट आंसर है। डायबिटीज इंसिपिडस का इसमें कोई रोल नहीं है, तो हमारा जो क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर है डी, कि both A B and C option are correct. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।